हेलो फ्रेंड्स नमस्कार जोती की वेजले सोई में आपका स्वागत है आज मैं आप सब के साथ बहुत ही टेस्टी सबको पसंद आने वाली बेंडी की रेस्पी सेयर करूंगी जी हां आज की रेस्पी बहुत ही टेस्टी होने वाली है तो एक बार जिरूब ट्राइ कीजिए आए फिर आज ये बहुत ही टेस्टी रेस्पी स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर मैंने आधा किलो भिंडी लिया है जिसे मैंने पहले से धो कर रहा था इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है अगर आप उसी टाइम पर धोते हैं किसे कपड़े से पोच लीजेगा इसमें बिल् कर लेजिए अब इसे बीच से भी मैं थोड़ा से इसमें कट लगाने वाली हूं यह देखी तरीके से पूरा आर बार नहीं करेंगे बिस बीच से थोड़ा से कट लगाएंगे और बीच में अंदर चेक कर लेंगे तो इसी तरीके से सारे पीसे इसकों मैं बीच से कट लगा यह देखिए मैंने हाँ पर सारी भिंडी को कट कर लिया है साइज उसी तरीके से मैंने सेम रेखा है जो भिंडी थोड़ी छोटी थी उसमें दो टुकड़े किये हैं और जो थोड़ी बड़ी है उसमें तीन टुकड़े तो आप अपने हिसाब से साइज सो कर लीचेगा अब की त्यारी कर लेते हैं तो यहाँ पर मैंने सर्सो का तेल करम होने के लिए रखा है आप कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं पर सर्सो के तेल में कोई भी सबजी जादी अच्छी बनती है इसलिए मैं यहाँ पर सर्सो का तेल यूज़ करूंगी अब उसमें भिंडी को डाल क हमें इसे फ्राई कर लेना है आप चाहें तो दो बार में भिंडी को फ्राई कर लीजिए मैं यहाँ पर सारी भिंडी को एक बार में फ्राई कर लूँगी तो यहाँ पर इसे मेडियम आज पर हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है 50% तक हम इस भिंडी को अच्छे से पकने दे बीच बीच में से चलाते रहेंगे तो यह देखे यहां पर भिंडी बिल्कुल अच्छे से सुखी सुखी है अगर आप उसी टाइम पर किसी भी रेसिपी में भिंडी को धोकर यूस करते हैं तो उसमें काफी चिपचिपा बन रहता है तो इसलिए ध्यान देखेंगे कि देखेंगे भादका निकाल लेते हैं तो यहां पर मैं एक प्लेट लिए अब इसे हम तेल से बाहर निकाल लेगे आप इसके पाद देख लिए कि कड़ाई में आपका कितना तेल बचा है अगर आपका तेल कम है तो आप इसमें और डाल लीचेगा तो यहाँ पर मैंने सारी भिंडियों को निकाल लिया है तो मैं आपको पास से दिखा दूँ यहाँ पर मेरे भिंडी का कलर बहुत ही अच्छा दिख रहा है यह देखिए तो चलिए फिर आगी के त्यारी करते हैं तो यहाँ पर देखिए मेरा दो चम्मस तेल बचा हुआ है इसमें और तेल मैं नहीं डालूंगी अब इसमें आदा छोटा चम्मस जीरा डालेंगे जीरा तड़क जाने के बाद इसमें एक बारी कटे हुए प्याज डालेंगे और इसे हम अच्छे से भून लेंगे प्याज का कलर थोड़ा सा ब्राउंड करना है हमें बहुत जादा ने पकाना यहाँ पर मैंने सिर्फ प्याज को एक मिनट तक मीडिया माज पर इस तरीके से भून लिया है अब इसमें हम डालेंगे लजोन दरक का पेष्ट जब प्याज रोड़ा सब पक जाएगा उसके पाद तो अब यहाँ पर एक चमच लसुन द्रक का पेश्ट डालेंगे इसमें और इसे भी अब हम प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे यह दिखे इस तरीके से तो यहाँ पर प्याज और लसुन द्रक का पेश्ट हमारा अच्छे से भून चुका है तो यहाँ पर एक से डियर मिनट इसे मैंने भून लिया है अब इसमें एक बारिक कटा हुआ टमाटर डालेंगे इसे भी डाल कर हम इसे अच्छे से भून लेंगे इस तरीके से तो आप ये दही बिंडी के रस्पी कब बनाएंगे मुझे कमेंट बहुत में जरूर बताएगा सच मुझे आपके घर में सबको बहुत ही पसंद आने वाला है तो अब यहाँ पर आधी छोटी चमच हल्दी पॉर्डर डालेंगे एक छोटा चमच कस्मीरी लाल मिर्च पॉर्डर आधा छोटा चमच जीरा पॉर्डर एक छोटा चमच लाल मिर्च पॉर्डर आपको कितना तीखा पसंद है आप उसे साब से मिर्च का यूज कर लीजिएगा अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे टमाटर को अच्छे से सॉफ्ट हो जाने तक हम इसे पकाना है अब इसमें हम नमक डाल देते हैं तो यहाँ पर एक छोटा चमच मैं नमक का यूज करूँगी आप अपने टेस्ट के अकवडिंग नमक का यूज कीजिएगा अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहाँ पर हमारे टमाटर जब तक अच्छे से गल ना जाए तब तक हम इसे भूनेंगे तो यहाँ पर हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं गल चुके हैं तो अब इसमें हम दही का यूज करेंगे तो यहाँ पर मैंने आधी कटोरी दही लिया है यह बिल्कुल नॉर्मल दही है बिल्कुल ज्यादा खटा नहीं है अगर आप बहुत ज्यादा खटा बुराना चाते हैं तो आप खटी दही का यूज कीजिएगा मैंने यहाप पर normal दही लिया है चमच से अगर आप लेंगे तो 4 बड़े चमच यह दही है तो दही डालते समय मैंने यहाप पर gas को off कर दिया है या फिर आप एकड़म कमाच पर भी दही को डाल सकते हैं क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि जब हम दही डालते हैं तो फटने का चांस रहता है तिसले कोसिस करेंगे कि गयास को बंद कर देंगे तब धही डालेंगे तो बिल्कुल फटने का चांस नहीं रहता तो अब मसालों में धही को अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखे इस तरीके से बिल्कुल भी लंफ नहीं रहना चाहिए हमारा मस स्ताल आच्छे समीक्स हो चुका है अब इसमें जो हमने फ्राइक करके भिंडी रखा था उसे मिला लेंगे Wells यो ज आदब इस तरीकेसे अफ ही तक हमने इसमें बिल्कुल भी पानी का यूज नहीं किया दोकुन छोइसे आप अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसे हम डालेंगे एक छोटा चमच गरमसाला पॉरडर और वापस से हम मसाला डालके मिक्स कर लेंगे तो आप ये रेस्पी कभी भी बना सकते हैं आप इसे रोटी, नान या फिर फ्लाव, चावल किसे के साथ भी बनाईए सच पूछ ये सबको बहुत ही पसंद आएगा ये देखें कितनी टेश्ट ही दिख रही है हमारी सबजी तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें यहाँ पर मैं पानी का यूज़ करने वाली हूँ तो पहले मैं आधा कप पानी डालूँगी आपको कितना ग्रेवी रखना है आप इसी साब से पानी का यूज़ कीज़ेगा देखें आधा कप पानी डालके थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे तो यहाँ पर थोड़ी सी गाड़ी लग रही है तो यहाँ पर मैं दुबारा से आधा कप पानी और डालूँगी क्योंकि बनने के बाद यह थोड़ी और गाड़ी होती है तो यहाँ पर मैंने और आधा कप पानी का यूज़ किया है तोटल मैंने एक कप पानी का यूज़ किया है इसमें यह देखिए इस तरीके से इतना ही ग्रेवी रखा है क्योंकि बनने के बाद यह और गाड़ी हो जाएगी तो आपको कितना ग्रेवी रखना है उसे इसाब से पानी कमियाधी कर लीजेगा तो अब इससे ठकन से कवर कर देंगे और साथ से आठ मिनट के लिए और पकने देंगे तो यहाँ पर आठ मिनट हो चुके हैं और यह देखिए हमारी दही भिंडी बिल्कुल कम्प्लेट दिख रही है बहुत ही टेश्टी दिख रही है इसी थोड़ सा चला कर इसके ग्रेवी को चेक कर लेंगे यह देखिए बिल्कुल परफेक्ट है मैं इतना ही ग्रेवी इसमें रखने वाली हूँ तो आज की बहुत ही टेश्टी दही भिंडी की रेश्पी कम्प्लीट होती है अगर आपको आज की रेश्पी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीचेगा और अगर आप चैनल पर नहा है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बिल आइकन को जरूर प्रेस कीचेगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालू तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे तो फिर मिलते हैं ऐसी टिश्टी वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू